नमस्कार साथियों, कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे होंगे। साथियों, जावास्क्रिप्ट में आज हम पढ़ेंगे Data Type. ये वेरिएबल्स की वैल्यू के टाइप होते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक प्रिमिटिव Data Type और एक नॉन प्रिमिटिव Data Type. इन दोनों को बारीकी से समझते हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, Data Type को हम पहचानेंगे कैसे। जो प्रिमिटिव Data Type होते हैं उनमें तो होते हैं स्ट्रिंग, नंबर, बूलियन और नल और अनडिफाइंड। और जो नॉन प्रिमिटिव Data Type होते हैं उनके अंदर होते हैं ऑब्जेक्ट और अरे। तो ये देखने के लिए कि Data Type कौन से हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है वेर ए को मैंने डिफाइन किया है और उसके अंदर हमने वैल्यू असाइन करी है मनोज कुमार। तो ये Data Type किस प्रकार का Data Type है, कैसे पहचानेंगे? तब हम यहाँ पे लिखते हैं, नीचे आता हूँ और मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ डॉक्यूमेंट्स और इसमें मैं देता हूँ वेरिएबल ए और क्लोज करके सेव कर देंगे। और यहाँ पे आके करते हैं हम रिफ्रेश इस पेज को। देन अब यहाँ पे ये वैल्यू दिखा रहा है मनोज कुमार। अब ये किस प्रकार का Data Type है उस चीज़ के लिए मैं यहाँ पे फिर से टाइप करता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट और इसमें हम डालेंगे कि किस प्रकार का टाइप है। उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ टाइप ऑफ और अब मैं लिख दूंगा ये वेरिएबल। तो ये हमको बता देगा कि ये किस प्रकार का Data Type है। इसको सेव करके और हम ये पेज को रिफ्रेश करते हैं वापस से यहाँ पे। तो अब ये देखो यहाँ पे दिखा रहा है स्ट्रिंग इसके साथ जुड़ गया। तो यहाँ पे एक लाइन ब्रेक यूज़ कर लेते हैं। मैं करता हूँ फिर से और इसके अंदर मैं डाल देता हूँ बी आर, डबल डाल देते हैं, एक और बी आर लिख देंगे, सेव कर लेंगे और इसको कर देंगे हम रिफ्रेश। ये भाग गया सारा। ये हमने यहाँ पे डिफाइन किया था, ये, ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर हम डालेंगे, ठीक है। यहाँ भी इन्वर्टेड कॉमास करेंगे, सेव करके अब रिफ्रेश करेंगे। देन अब यहाँ पे लाइन ब्रेक नज़र आएगा, तो लाइन ब्रेक से हम पता चल जाएगा कि हमने डाटा क्या लिया है और उसकी टाइप क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जैसे लिखा था डबल कोट्स के अंदर जो भी हम लिखेंगे, चाहे हम टेक्स्ट लिख रहे हैं या नंबर लिख रहे हैं, वो हमारी स्ट्रिंग ही आएगी। ये स्ट्रिंग Data Type है, पहले ही हमको पता है मनोज कुमार ये टेक्स्ट लिखा है तो स्ट्रिंग है। हम यहाँ पे नंबर लिखते हैं, मैं यहाँ पे करता हूँ नंबर, सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे। देन नंबर तो आ गया ट्वेंटी, लेकिन ये अभी भी स्ट्रिंग मान रहा है, इसको, इसको टेक्स्ट मान रहा है। अगर हम यहाँ पे डबल कोट ना लगाएं, मैं यहाँ पे डबल कोट हटा देता हूँ और सेव करेंगे और फिर से रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे अब दिखा रहा है ये नंबर Data Type है। अच्छा, कोट्स के अंदर आप डबल कोट्स यूज़ कर सकते हैं, सिंगल कोट्स यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंगल कोट यूज़ करता हूँ, तब भी ये स्ट्रिंग के अंदर ही आएगा। इसको सेव कर देंगे, सेव करके रिफ्रेश करेंगे, देन देखो ये स्ट्रिंग में आ रहा है। तो आप सिंगल कोट से भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे और डबल कोट भी लगा सकते हैं। या फिर मैं यहाँ कुछ भी ना लिखूँ और इसको भी हटा देते हैं और हम यहाँ पे इसको सेव कर देंगे, सेव करके रिफ्रेश करेंगे। देन अब ये क्या दिखा रहा है, अनडिफाइंड। हमने वेरिएबल तो लिया है लेकिन अभी हमने इसको डिफाइन नहीं करा है, तो यहाँ भी अनडिफाइंड आ रहा है और ये इसका टाइप भी अनडिफाइंड ही दिखा रहा है। या फिर हम यहाँ पे लिख भी सकते हैं, जैसे हमने किया इक्वल टू और यहाँ पे मैं कर दूँ अनडिफाइंड, ठीक है, और सेव करेंगे और वापस यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, ये इन्वर्टेड कोमा हटाते हैं यहाँ से हम, और यहाँ पे हमने लिख दिया अनडिफाइंड, सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो अब भी उस स्थिति में भी ये अनडिफाइंड ही रहेगा। तो जब भी हम कोई वैल्यू को असाइन नहीं कराते हैं, कुछ भी डिफाइन नहीं कराते हैं, तो ये यहाँ पे टाइप दिखाएगा अनडिफाइंड, या फिर हम कोई भी वैल्यू नहीं लिख रहे हैं, यहाँ पे कर देते हैं हम नल, सेव करके रिफ्रेश करेंगे, देन अब ये नल ऑब्जेक्ट दिखाएगा। देखिए ठीक है ना, यहाँ पे नल आ गया और ऑब्जेक्ट, तो ये नल को ऑब्जेक्ट के रूप में रीड करेगा। और ये ऑब्जेक्ट एक चीज़ को और ऑब्जेक्ट रीड करता है, वो करता है अरे को। वो अरे भी मैं बताऊंगा, लेकिन पहले अब मैं बता देता हूँ बुलियन किसको दिखाता है। बुलियन दिखाता है जब हम वैल्यू यहाँ पे टाइप करते हैं ट्रू या फॉल्स वैल्यू हम टाइप करते हैं। मैं यहाँ पे ट्रू टाइप करता हूँ, रिफ्रेश करेंगे तो अब ये होगा बुलियन का। ट्रू और फॉल्स भी बहुत ही काम का Data Type है जो कि आगे अभी आपके सामने आएंगे। अब ऑब्जेक्ट Data Type कौन से होते हैं, देखिए यदि हम यहाँ पे डिफाइन कराएं ब्रैकेट्स के अंदर, मैं यहाँ पे करता हूँ बॉक्स ब्रैकेट स्टार्ट और एक अरे बनाते हैं, अरे बॉक्स ब्रैकेट के अंदर बनेगा कि हमने यहाँ पे डाल दिया एक तो कलर रेड, एक हमने डाल दिया ग्रीन, और हमने डाल दिया और भी डाल लेते हैं, मैं डाल लेता हूँ एक ब्लू, ठीक है। इस प्रकार से हमने तीन कलर डाली, यानी कि मल्टीपल वैल्यू हमने यहाँ पे असाइन करी है, तो मल्टीपल वैल्यू यहाँ पे आ जाती है, वो हमारा अरे बन जाता है, राइट। इसको हम सेव करेंगे और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो देखो अरे हमारा आ गया, लेकिन इसको क्या दिखा रहा है, ऑब्जेक्ट दिखा रहा है। तो जावास्क्रिप्ट में ये इसको ऑब्जेक्ट के रूप में रीड करेगा अरे को। सिंपल भाषा में हम इसको अरे बोलते हैं। और एक होता है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को हम करली ब्रैकेट्स में डिफाइन करते हैं। जैसे कि यहाँ से मैं इनको तो हटाता हूँ और यहाँ पे करते हैं करली ब्रैकेट स्टार्ट, उसके अंदर क्लोज भी कर लेते हैं पहले साथ साथ। करली ब्रैकेट में मैंने लिखा यहाँ पे मान लीजिए नेम, कोलन यूज करेंगे और कोलन के बाद मैं यहाँ फिर से कोट के अंदर लिख देता हूँ नेम तो है भाई हमारा मनोज कुमार, कोमा यूज करेंगे, दूसरा हम डालना चाहते हैं, दूसरा हम डाल रहे हैं भाई कंट्री, फिर से कोलन यूज करेंगे, कोट्स में हम लिख देंगे कंट्री। इसी प्रकार तीसरा कोई ऑब्जेक्ट, चौथा कोई ऑब्जेक्ट, इस प्रकार से हम ऑब्जेक्ट डालते चले जाएंगे।
ये होते हैं हमारे ऑब्जेक्ट। सेव कर देंगे और वापस यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। देन अब ये देखो दोनों जगह ऑब्जेक्ट दिखा रहा है ना, यानी कि हमने यहाँ पे ऑब्जेक्ट डाले हुए हैं। हमारे पास जो वैल्यू असाइन करी है वो भी ऑब्जेक्ट है और ये Data Type भी ऑब्जेक्ट ही है। तो आपको पता चल गया होगा कि हमारे पास जो Data Type हम लेते हैं वो कौन-कौन से Data Type होते हैं, किस प्रकार से उनको लिखा जाता है, राइट। आशा करूंगा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें, हमारे वीडियोज़ को हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।